नमस्कार आप देख रही है नेशन वन आपके साथ मैं हूरीमा सिंग खबरों में सबसे पहले बात करेंगे अलिकड की जहाँ पर अलिकड मुस्लिम उनिवर्सिटी के पूर्विच छात्र नेता को एक यूवक ने उनी के ऑफिस में खुसकर कोली मारती खटना अलिकड के सिविल लाइन धाना छेत्र की है जहां छात्र संग के पूर वध्यक शेवम समाचवाधी पार्टी यूवजन सभा के प्रदेश सचिफ शहजाद आलम बर्नी ने किराय पर कमरा लेकर वर्नी फाउंडेशन का काराले बना रखा है शहजाद आलम बुद्वार की रात करीब एक बचे अपने काराले में दो साथियों के साथ बैठ कर कुछ आविशक कारे निप्टा रहा था इसी बीच एक नकापोश यूवगेट को जटके से खोल कर अंदर घुसा और बर्नी को निशाना बनाते हुए पिस्टल से पांच कोलिया चलाई अचानक हुए हमले में तीनों ने अपने को बचाने की कोशिश की इसमें से दो गोलिया शहजाद आलम बर्नी के शरीर में जा लगी एक गोली हाथ की कोनी में और दूसरी जांक में लगी जिसके बाद हमलावर वहाँ से भाग गया गायल बर्नी को तुरंथ मेजिकल कॉलिज में ले जाया गया खटना स्थल पर पहुची पुलिस ने मामिले की जांच शुरू कर दी है इस ने में एक जांच बंदा आया और जो है उसने पिस्टल उसके हाथ में ती है उसने सीदी आके मुछ फाइरिंग करने चुरू कर दी है कर दी है जिए ने में तो पर आना मसला निया अजिए ने कर दो डड़ाई निया ना मेरी किसी से कोई दुश्माइम नहीं भी जो व्रस पर शासन को उनने क्या जिया गटारीस गंटे का उनर टायम देगे तूरा मौका देंगे हम किसी पर कोई टिस्टर बैंस नहीं करेंगे उनके काम का जो आप तालीस गंटे का पूरा टाइम देंगे अगर आप तालीस गंटे में खोश पाते हैं तो ठीक है अन्य था पर बाकी चीज़े हम लोग करेंगे अलिगर सेज तुरेंद्र तोमर की रिपोर्ट तो मेरे साथ फिलालेस बुलिचन में इतना ही लेकिन देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे हैं नेशन वन के साथ दीजे जाज़त नमसकार